हेलो दोस्तों नमस्कार मैं विवेक कुमार आप सभी लोगों का हारदिक स्वागत है आपके और हमारे चैनल क्राइम की कहानी के नए एपिसोड में सबसे पहले आपके प्यार के लिए शुक्रिया की आप मेरे विडियो को पसंद करते हैं लेकिन अभी तक आपने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सबस्क्राइब कर लीजिए बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हर आने वाली विडियो आप तक पहुँच सके तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं वेलेंटाइन दे यानी 14 फरवरी 2023 का दिन था नाला सो पारा इलाके में भी इस समय अच्छी खासी चहल फल थी लोग रोजमर्रा के कामों में व्यस्थ थे शाम के समय वहां के निवासियों को सीता सदन बिल्डिंग से बद्बू आती हुई महसूस हुई तो किसी अन्होनी की आशंका से उन्होंने इसकी सूचना इलाके के तुलिंच थाने में फोन करके दे दी यह सूचना सुनकर पुलिस सीता सदन बिल्डिंग की तरफ निकलने की तयारी करने लगी इसी दौरान करनाटक से एक महिला ने इसी थाने में फोन करके सूचना दी कि सीता सदन में रहने वाली उसकी भतीजी मेघा का कतल हो गया है उसे यह बात स्वयं कातिल हार्दिक ने वाटसैप पर मैसेज करके बताई है कुछ देर पहले पुलिस को सीता सदन में ही बद्बू आने की काल मिली थी अब उसी बिल्डिंग में हत्या किये जाने की काल मिलने पर इंस्पेक्टर शैलेंद्र नगर कर समझ गए कि दोनों ही काल एक ही घटना की हो सकती है इसलिए वह पुलिस टीम के साथ घटनास्थल की तरफ निकल गए जब वह वहां पहुँचे तो देखा कि मुख्य दर्वाजे पर ताला लगा था उन्होंने ताला तुर्वा कर कमरे में प्रवेश किया तो कमरे में एक बैर पड़ा था जिसके अंदर से भयंकर बद्बू आ रही थी बैर का बाक्स खोला गया तो उसके अंदर सडीगली हालत में एक महिला की लाश मिली लाश की खराब हालत को देखकर ऐसा लगता था जैसे उसकी हत्या लगभग दो से तीन दिन पहले की गई होगी क्योंकि शव सड़ने लगा था और उससे तेज बग्बू बाहर निकल रही थी घर के अन्य कमरों की तलाशी लेने पर वहां घर ग्रहस्थी का कोई अन्य सामान नहीं मिला लाश की सभी एंगल से फोटोग्राफी करवाने और फिंगरप्रिंट लेने के बाद उसे पोस्ट मार्टम के लिए मोर्चरी भिजवा दिया गया इंस्पेक्टर शैलेंद्र नगरकर ने पडोसियों से घटना के बारे में पूछताच कर मालूम करने की कोशिश की तो पता चला कि कोई एकाध महीने पहले एक दमपती यहां किराये पर रहने के लिए आया था पडोसियों को इस मकान के अंदर से अक्सर उनके लड़ने की भी आवाजें आती थी जिससे लगता था उनके आपसी संबंध ठीक नहीं रहे होंगे चुकी पडोसियों को उनके व्यक्तिगत मामले से कुछ लेना देना नहीं था शायद इसलिए किसी ने उनके परसनल मामले में हस्तक शेप करना ठीक नहीं समझा था मृतक मेघा के साथ रहने वाला युवक हार्दिक गायब था यह देखकर पुलिस ने अनुमान लगाया कि इसकी हत्या उसके पती हार्दिक नहीं की होगी क्योंकि उसी ने मेघा की चाची को वाटसैप पर मैसेज भेज कर मेघा का कतल करने की बात कही थी अब पुलिस को पूच्टाच के लिए उस युवक की तलाश थी लेकिन पडोसियों में से किसी ने भी उसे फरार होते हुए नहीं देखा था आखिरकार मकान मालिक और रियल स्टेट एजेंट को बुला कर इसमें रहने वाले युवक के बारे में पूच्टाच की गई नमबर मिल गया सीता सदन को सील कर इंस्पेक्टर शैलेंद्र नगरकर की टीम वापस थाने लोट गई उसी रात यानी 14 फरवरी 2023 को मेघा की हत्या का मामला दर्स कर लिया गया मामला दर्स करने के बाद पुलिस आरोपी हार्दिक की तलाश में जी जान से लग गई इंस्पेक्टर शैलेंद्र नगरकर ने अपनी टीम को घर के आसपास लगे CCTV की फुटेज खंगालने का आदेश दिया साथ ही आरोपी हार्दिक के मोबाइल नंबर को सर्विलांस पर लगा कर उसकी लोकेशन को ट्रेस करना शुरू किया तो 12 फरवरी को उसके ट्रेन द्वारा मुंबई से राजस्थान के लिए रवाना होने का पता चला इस वक्त वह ट्रेन में सवार था इंस्पेक्टर शैलेंद्र नगरकर ने मुंबई के मीरा भायंदर वसई विरार की अपराद शाखा और मध्यप्रदेश के नागदा स्थित आरपी एफ पुलिस को आरोपी के बारे में सूचित कर दिया आरपी एफ की मदद से हार्दिक को यात्रा के दौरान ही मध्यप्रदेश के नागदा रेलवे स्टेशन से उस समय गिरफतार कर लिया गया जब वह ट्रेन की बोगी में यात्रा कर रहा था अपराध शाखा की टीन ने आरोपी हार्दिक को नागदा से लाकर तुलिंच ठाने के इंस्पेक्टर शैलेंद्र नगरकर को सौंप दिया इंस्पेक्टर शैलेंदर नगरकर ने हारदिक से पूझताच शुरू की तो हारदिक ने मेगा की हत्या का जुर्म स्विकार कर लिया अपने इकबालिया बयान में आरोपी हारदिक ने जो कुछ बताया वह इस प्रकार है हार्दिक शाह एक मौडर्न खयाल का युवक्त था वह मुंबई में मलाड के एक नामचीन हीरा व्यापारी संपत भाई का बेटा था घर में दौलत की कमी नहीं थी, इसलिए उसका सारा दिन सेरसपाटे और मौजमस्ती में गुजर जाता था जैसा की आमतौर पर देखा गया है कि आजकल लड़के की कोई न कोई गर्लफ्रेंड जरूर होती है हार्दिक शाह को भी सोशल मीडिया पर चलने वाले विभिन एप पर नई लड़कियों से दोस्ती कर उनके साथ चैटिंग करने में बड़ा मज़ा आता था बात सन 2018 की है एक डेटिंग एप पर हार्दिक शाह की मुलाकात मेघा धन सिन तोरवी से हुई 34 वर्षिया मेघा तोरवी मूल रूप से केरल की निवासी थी लेकिन इन दिनों नाला सुपारा के एक अस्पताल में नर्स की नौकरी करती थी इन दिनों लड़के हो या लड़किया अपने से बड़ी उम्र के पार्टनर के साथ इश्क करने से गुरेज नहीं करते हार्दिक और मेघा तोरवी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ हार्दिक शाह की उम्र 24 साल थी जबकी मेघा तोरवी 34 की थी वह हार्दिक से लगभग 10 साल बड़ी थी लेकिन प्रेमिका के बड़ी उम्र के होने से हार्दिक को कोई परिशानी नहीं थी अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो आप से विनमर निवेदन है की कहानी में आगे बढ़ने से पहले कृप्या क्राइम की कहानी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे हमें आपके सहियोग की बहुत जरूरत है कुछ दिनों तक आपस में चैटिंग करने के बाद उनका मिलना जुलना शुरू हो गया धीरे धीरे दोनों एक दूसरे के इतने करीब आ गए कि उन्हें अब एक दूसरे से दूर रह पाना मुश्किल लगने लगा आखिरकार उन्होंने लिवएन रिलेशन्शिप में रहने का फैसला कर लिया हारदिक मलार स्थित अपने पैतरिक घर से दूर आकर विजय नगर में एक मकान लेकर मेघा के साथ रहने लगा हारदिक जैसे मालदार प्रेमी का साथ पाकर मेघा अपने जीवन को धन्य समझने लगी हार्दिक ने मेघा के सामने अपने पिता की दौलत को लेकर धेर सारे कसीदे पड़े थे जिसे सुनकर मेघा सपनों की सत्रंगी दुनिया में विचरने लगी थी उसे लगता था कि हार्दिक के साथ उसकी बाकी की जिन्दगी बड़े आराम से गुजरेगी हार्दिक को खुश रखने के लिए वह अपनी सारी कमाई उस पर लुटाने लगी। उसे खुश रखने में मेगा कभी कोई कोरकसर बाकी नहीं छोड़ती थी। हाला कि हार्दिक भी मेगा को दिलोजान से चाहता था। वह मेगा के लिए नयने तोहफे लाया करता और उसकी हर सुख सुविधा का बहुत खयाल रखता था मेगा जब नौकरी के लिए जाती तो वह उसे चोरने और छुट्टी के समय उसे लेने जाता था हार्दिक के पिता उसे जेब खर्च के लिए हर एक महीने 20,000 रुपए देते थे दोनों की जिन्दगी मजे में गुजर रही थी तभी 2019 के मार्च महीने में कोरोना फैलने के डर से पूरे देश में लॉकडाउन लगा दिया गया इस लॉकडाउन से लोगों के कामधंधे चूट गए हार्दिक और मेगा भी इस से बच नहीं सके और उनकी भी जिन्दगी परेशानी में घिर गई कुछ दिनों के बाद हार्दिक ने फिर भी डेटा कलेक्शन का काम करके घर की स्थिती को संभाल लिया 2022 में जब देश में लॉकडाउन हटाने की घोशना हुई तो मुंबई का जन जीवन सामान्य होने लगा इसके बाद जब हालात ठीक हो गए तो मेघा ने फिर से अपनी नौकरी पर जाना शुरू कर दिया उनके घर में खुशियां पहले की बहाल हो गई सब कुछ ठीक ही चल रहा था हार्दिक बीच बीच में मलाड स्थित अपने पिता के घर भी चला जाता था अभी तक हार्दिक ने अपने घर में मेघा के साथ रहने की बात नहीं बताई थी उसे मालूम था कि उसके पिता मेघा को अपने घर की बहु के रूप में कभी स्विकार नहीं करेंगे एक बार किसी काम में हार्दिक ने पिता के 40 लाख रुपए गवा दिये इस से उसके पिता बहुत नाराज हुए थे करीब आठ महीने बाद अगस्ट में हार्दिक ने मेघा से शादी कर ली और विजय नगर से नाला सोपारा के सीता सदन में रहने चला आया यहां हार्दिक और मेघा ने लोगों को यही बताया कि वे पति-पत्नी है अभी दोनों को यहां रहते हुए कुछ ही समय गुजरा था कि हार्दिक के पिता को बेटे के मेघा के साथ रहने की जानकारी हुई तो वह उससे इस कदर नाराज हुए कि उन्होंने हार्दिक को अपनी पूरी जायदाद से हमेशा के लिए बेदखल कर दिया इसके साथ उन्होंने हार्दिक को महीने का मिलने वाला बीस हजार रुपए देना बंद कर दिया पिता द्वारा उठाए इस सक्ट कदम से हार्दिक की आर्थिक हालत खस्ता हो गई दरसल अभी तक वह पिता की दौलत पर ही एश कर रहा था लेकिन अब जब पिता ने उसकी हरक्तों से तंगा कर उसे बेदखल किया तो अपने पैर पर खड़े होने की बजाए वह मेघा की कमाई पर एश करने लगा उसे लगता था कि मेघा उसके बेरोजगार पड़े रहने पर कुछ नहीं कहेगी पहले तो मेघा ने उसे समझा बुझा कर अपने योग्य कोई ढंका काम या कोई नौकरी तलाशने का सुझाव दिया पर मेघा की बात पर हार्दिक ने रत्ती भर भी ध्यान नहीं दिया वह मेघा की कमाई पर एश करने लगा जिससे मेघा को घर का खर्च पूरा करने में परेशानी होने लगी हार्दिक के हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहने से घर चलाने की पूरी जिम्मेदारी मेघा के नाजुक कंधों पर आ गई रुपए पैसे की किल्लत के कारण उनके घर में कलेश रहने लगा हार्दिक मामले की नजाकत को नहीं समझा और मेघा के पैसों पर एश करना जारी रखा आखिर में 11 और 12 फरवरी 2023 की रात हार्दिक के बेरोजगार रहने को लेकर बात बढ़ जाने पर हार्दिक अपना आपाखो बैठा और तॉलिये से मेघा का गला घोट कर मार डाला मेघा की लाश को छिपाने के लिए उसने उसकी लाश बिस्तर में लपेट कर बैड के बाक्स में रख दी पुलिस द्वारा पकड़े जाने से बचने के लिए वह यहां से बहुत दूर चला जाना चाहता था लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे इसलिए अगले दिन उसने घर के सभी महेंगे सामान कम कीमत पर बेच कर कुछ रुपए इकठा किये 12 फरवरी को फरार होने से पहले हारदिक ने कनाटक में रहने वाली मेघा की चाची को फोन कर बता दिया कि रोज-़ोज के धगडे से तंगा कर उसने मेघा की हत्या कर दी है और उसकी लाश बैड के बाक्स में छिपा दी है अब वह आत्महत्या करने हरिद्वार जा रहा है इसके बाद वह घर के दर्वाजे पर ताला लगा कर वेलवे स्टेशन पर पहुँच गया वहां से उसने राजस्थान जाने के लिए ट्रेन पकड़ी मगर पुलिस ने 15 फरवरी 2023 को बीच रास्ते से ही उसे गिरफ्तार कर लिया उसे मुंबई के वसई की अदालत में पेश किया गया जहां से उसे 21 फरवरी 2023 तक के लिए पुलिस कस्टडी में भेज दिया गया कहानी को लास्ट तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद इस कहानी के बारे में अपनी राए कमेंट करके जरूर बताएगा और ऐसी ही अपराद की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल क्राइम की कहानी को सब्सक्राइब कर लीजिए धन्यवाद